स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने online institute target with Alok में। मैं एन के सिंह पुनः एक बार आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आशा करूंगा कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और बेहतरीन तरीके से रिवीजन का कार्य कर रहे होंगे। अभ्यास का कार्य अब बहुत तत्परता के साथ में आप सभी लोग कर रहे होंगे। संस्थान की तरफ से एक बेहतरीन अभ्यास श्रृंखला आप सभी लोगों के लिए चलाया जा रहा है। निश्चित रूप से ये कितना बेनिफिशियल होगा ये तो आने वाला प्रश्न पत्र बताएगा, लेकिन हां, जिस पैटर्न पर, जिस तरीके से, जिस रणनीति के साथ में एक जो संगठित टीम आपके लिए कार्य कर रही है, आप देखेंगे, आप पाएंगे कि जब आप प्रश्न पत्र देखकर एग्जामिनेशन हॉल से निकलेंगे तो आपके चेहरे पर एक सुखद मुस्कुराहट होगी। एक बेहतरीन पैटर्न के साथ में सारी चीजों को बताने और समझाने का प्रयास किया जा रहा है। मैं एन के सिंह आप सभी लोगों के साथ में विज्ञान विषय के साथ में जुड़ा हुआ हूं। मैंने पहले दिन भी क्लियर किया था और इस चीज को आज भी मैं क्लियर कर दे रहा हूं कि प्रश्न पत्र एक में ईवीएस का जो खंड है, उस ईवीएस के खंड में विज्ञान से सवाल पूछे जाते हैं। तो उस प्रश्न पत्र एक के ईवीएस खंड को भी मैं यहां पे कंप्लीट कर रहा हूं। साथ ही साथ, साथ ही साथ जो सेकंड पेपर का विज्ञान वर्ग के जितने भी लोग हैं उन सभी लोगों के लिए ये तो स्पेशल क्लास है ही है, ठीक है ना। तो सभी लोग तैयार हो जाइए। संतोष पाल, शिवम जी, मोनू वर्मा, अ, अंसारी जी, शशि, विजय बहादुर, ममता, नारायण, सभी लोगों को ढेर सारा स्नेह, ढेर सारा प्यार। चलिए आते हैं सीधे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन की मदद से हम चीजों को स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन की मदद से सारी चीजों को, कहानी को हम आगे लेकर बढ़ने की कोशिश करेंगे। आते हैं पहले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे और उत्तर करने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न देखेंगे, पहला प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न में क्या कह रहा है, मैं बार-बार कह रहा हूं कि क्वेश्चन को जब मैं करवा रहा हूं, साथ में जो मैं अतिरिक्त फैक्ट बता रहा हूं, जितने भी अतिरिक्त फैक्ट को मैं लिखते चल रहा हूं, उन सारी की सारी चीजों को अपनी कॉपी में आप नोट डाउन करते रहेंगे। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सबसे कमजोर बल कौन सा है? Which of the following is the weakest force. चार प्रकार के बल दिए गए हैं, वॉन्डरवाल बल, न्यूक्लियर फोर्स, वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल। इन चार प्रकार के बलों में, चार प्रकार के बलों में सबसे कमजोर बल कौन सा होता है? सबसे कमजोर बल। और इस सवाल कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। याद रखना, अगर पूछा जाता सबसे मजबूत बल कौन है, तो याद रखना सबसे मजबूत बल कौन सा है, तो सबसे मजबूत बल अगर पूछा जाता तब तो हमारा उत्तर क्या होता, तब तो हमारा उत्तर होता नाभिकीय बल। नाभिकीय बल जो होता है वह नाभिक के बीच में कार्य करता है। नाभिक में किसी भी परमाणु के नाभिक है ना, तो नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच में कार्य करने वाला जो बल होता है, जिसको हम न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं, जिसको हम नाभिकीय बल कहते हैं, वो नाभिकीय बल सबसे मजबूत बल के श्रेणी में आता है। ठीक है, इसके बाद याद रख लेना कि ये जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है, ये गुरुत्वाकर्षण बल यह सबसे कमजोर बल होता है, सबसे कमजोर बल के अंतर्गत आता है, सबसे कमजोर बल के अंतर्गत आता है। अगर यहां पर मैं आपको बताने का प्रयास करूं जो है घटते हुए क्रम में, तो सबसे पहले नाभिकीय बल आएगा। नाभिकीय बल सबसे प्रबल बल होता है, सबसे मजबूत बल होता है। नाभिकीय बल के पश्चात में वैद्युत बल होता है, वैद्युत बल होता है। वैद्युत बल के पश्चात में वांडरवाल बल गैसों के बीच में कार्य करता है, वांडरवाल बल। और वांडरवाल बल के पश्चात सबसे कमजोर जो बल आता है वो कौन सा है, वह गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। और गुरुत्वाकर्षण बल क्या है? गुरुत्वाकर्षण बल एक प्रकार का आकर्षण बल होता है। याद रख लेना, गुरुत्वाकर्षण बल कैसा है, तो गुरुत्वाकर्षण बल एक प्रकार का आकर्षण बल होता है, आकर्षण बल होता है। और यह संसार के सभी पिंडों के मध्य में, संसार के सभी पिंडों, संसार के सभी पिंड, संसार के सभी पिंडों के मध्य में कार्य करता है। संसार के सभी पिंड, सभी पिंडों के मध्य में कार्य करता है ये, याद रख लेना। जिनमें भी मास पाया जाएगा, जिनमें भी द्रव्यमान पाया जाएगा, उन सारे द्रव्यमान वालों पिंडों में याद रख लेना गुरुत्वाकर्षण बल पाया ही जाएगा। ये यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा, सबसे कमजोर बल कौन सा होगा, सबसे कमजोर बल हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण बल। लेकिन सबसे कमजोर होते हुए भी हमारे इस ब्रह्मांड का कोई भी ऐसा पिंड नहीं है जो इस बल की अनुभूति न करता हो। कोई भी ऐसा पिंड नहीं है जो इस बल को न प्राप्त करता हो। हम, आप या पृथ्वी या मंगल या सूर्य या शनि या बृहस्पति, जितने भी पिंड आप आज तक सुने होंगे वो सारे के सारे जिस बल से एक दूसरे से एक निश्चित दूरी पर खड़े हैं, जिस निश्चित दूरी पर हैं या एक निश्चित पैटर्न पर एक दूसरे के चक्कर लगा रहे हैं, जो बल इनको कोऑर्डिनेट करता है उसी बल का नाम है गुरुत्वाकर्षण बल। तो सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आशा करूंगा एकदम अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो देखिएगा और उत्तर करने का प्रयास करिएगा। थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल सवाल है, ठीक है, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल सवाल है लेकिन बेहतरीन सवाल है। जवाब आप सभी लोगों का मैं इंतजार करूंगा, ध्यान से ध्यान से बताइएगा। हाँ चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद शशि राणा जी। आप सभी लोगों के यही फीडबैक हमारे लिए एटीपी है, हमारे लिए ऊर्जा है। यही सारे कमेंट्स को मैं बड़े सजो कर रखता हूं, याद रख लेना। आप जब ये कहते हैं कि सर आपके पढ़ाए हुए प्रश्न पत्र में आए हैं, सर आपके पढ़ाने से हमारा सिलेक्शन हो गया है, तो यही सारी चीजें हमको इंस्पायर करती हैं, ठीक है। नहीं चंदन गुप्ता जी, अभी कोई इंडिविजुअल बैच नहीं है। क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है कि जब हम ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ चलते हैं तो स्मॉल जी के मान में क्या परिवर्तन होता है। स्मॉल जी का मतलब क्या होता है? गुरुत्वीय त्वरण। कैपिटल जी और स्मॉल जी में एक संबंध स्थापित करने पर एक सूत्र मिलता था। वो सूत्र क्या मिलता था? वो मिलता था small g is equal to capital G M E upon R E square. याद होना चाहिए, कैपिटल जी और स्मॉल जी में यही संबंध निकल कर आया था। एम ई क्या है? मास ऑफ अर्थ, यानी कि पृथ्वी का द्रव्यमान, और यहां पर आर ई का मतलब क्या होता है? दूरी। तो ध्यान से समझो, पूछा गया है ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ। यह है पृथ्वी आपकी। पृथ्वी कैसी है? अब यहां पे भूगोल का नियम मत लगाइएगा। भूगोल भले भी कहता है कि दुनिया गोल है, पृथ्वी गोल है, लेकिन विज्ञान कहता है कि ना जी ना, पृथ्वी हमारा कैसा है? अंडाकार है। कैसा है? अंडाकार है। पृथ्वी हमारा क्या है? अंडाकार है। तो ये जो बीच से रेखा जाती है इसको हम क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा। और ये जो है उत्तरी ध्रुव हो गया, ये दक्षिणी ध्रुव हो गया। तो ध्रुवों पर क्या होता है? ध्रुवों पर दूरी कम है, और जब दूरी कम रहेगी तो जी क्या होगा? ज्यादा होगा। इसी वजह से स्मॉल जी का मान अधिकतम कहां पर होता है? अधिकतम होता है ध्रुवों पर। अधिकतम कहां पर होता है? ध्रुवों पर। और भूमध्य रेखा की लंबाई क्या है? ज्यादा। तो जब ज्यादा होगा लंबाई, आर ई ज्यादा होगा, तो स्मॉल जी कम होगा। क्यों? क्योंकि एक दूसरे से ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि ये एक दूसरे से उल्टे संबंध स्थापित करते हैं। तो भूमध्य रेखा पर न्यूनतम होता है, न्यूनतम होता है स्मॉल जी का मान, और ध्रुवों पर अधिकतम होता है स्मॉल जी का मान, ठीक है, ये इतनी बातें क्लियर हैं। अब यहां पर सवाल क्या पूछा गया है? सवाल में यह पूछा गया है कि जब आप ध्रुव से किधर जाते हैं, भूमध्य रेखा की तरफ, यानी यहां से आपको चलना है इधर की तरफ, अधिकतम अधिकतम से आपको किधर चलना है, न्यूनतम की तरफ, यानी कि स्मॉल जी के मान में क्या होगा, धीरे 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 घटेगा, है ना, धीरे धीरे घटा दीजिएगा क्या, स्मॉल जी का मान। स्मॉल जी का मान क्या होगा, धीरे धीरे क्या होगा, घटेगा। इस बात को याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर पूछेगा स्मॉल जी का मान अधिकतम कहां पर होता है, ध्रुवों पर होता है। स्मॉल जी का मान न्यूनतम कहां पर होता है, तो भूमध्य रेखा पर होता है। और एक सवाल और पूछता है कि पृथ्वी तल से, है ना, जैसे पृथ्वी का तल है तो पृथ्वी के तल से ऊपर जाइए या पृथ्वी के तल से नीचे आइए, पृथ्वी के तल से ऊपर जाइए या पृथ्वी के तल से नीचे आइए, दोनों ही स्थितियों में स्मॉल जी का मान क्या होता है, स्मॉल जी का मान घटता है। पृथ्वी तल से ऊपर जाइए या पृथ्वी तल से नीचे आइए, स्मॉल जी का मान क्या होता है, घटता है। यही सवाल बार बार रिपीट किए जाते हैं। फिर से मैं बता दूं कितने सवाल बन गए। अधिकतम कहां पर होगा, ध्रुवों पर। न्यूनतम कहां पर होगा, भूमध्य रेखा पर। पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर क्या होगा, घटेगा। अगर ऊपर से नीचे की तरफ यानी कि ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ आएंगे तो क्या होगा, धीरे धीरे घटेगा। और जब भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ जाएंगे तो धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ेगा। सही उत्तर हमारा क्या होगा सर, डी वाला चेक कर लीजिए। अच्छा रोली पटेल जी, घटता है फिर बढ़ता है ना जी ना, घटता है फिर बढ़ेगा नहीं। ये इधर की तरफ जाएंगे तो क्या होगा, धीरे धीरे घट ही तो रहा है, है ना, फिर बढ़ेगा कहां पे, ये बढ़ता नहीं है, ठीक है, घटता ही है, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन को देखिएगा ध्यान से, क्वेश्चन नंबर तीन को ध्यान से पढ़िएगा और उत्तर करने का प्रयास करिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन को ध्यान से पढ़िएगा कि भू स्थिर उपग्रह के विषय में कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन गलत है। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के विषय में सवाल पूछा गया है, भू स्थिर उपग्रह के विषय में। भू स्थिर समझते हैं, यानी कि पृथ्वी के सापेक्ष जो उपग्रह स्थिर हो जाए, पृथ्वी के सापेक्ष जो उपग्रह स्थिर हो जाए उसे हम भू स्थिर उपग्रह कहते हैं। अभी ठीक है पूजा त्रिपाठी जी, अभी मैं बाद में बात कर लेता हूं, ठीक है। हाँ अभी मैं उस पर बात कर लूंगा, ठीक है। पहले इस चीज को समझने का प्रयास करिए कि भूस्थिर का मतलब क्या होता है, जो पृथ्वी के सापेक्ष स्थिर, यानी अगर ये पृथ्वी है, अगर ये उपग्रह है, तो जैसे पृथ्वी मूव कर रही है वैसे उपग्रह भी मूव करे, यानी ये एक दूसरे क्या रहे, हमेशा स्थिर रहें, भले ही वो गतिमान रहे, लेकिन ये एक दूसरे के सापेक्ष क्या रहे, स्थिर रहे। जितना ये घूम रहा है उतना ये भी घूमे, तो उसे हम भूस्थिर उपग्रह कहते हैं। तो यहां पर याद रख लेना, भूस्थिर उपग्रह भूम यह विषुवत रेखीय तल में परिक्रमा करता है, बिल्कुल सही बात है। यानी ये पृथ्वी है तो ये है आपकी कौन सी कक्षा, ध्रुवीय कक्षा, और ये कौन सी कक्षा है, ये विषुवत रेखीय कक्षा है। तो हमेशा याद रख लेना, भूस्थिर उपग्रह जो होता है वह विषुवत रेखीय कक्षा में परिक्रमा करता है, विषुवत रेखीय कक्षा में परिक्रमा करता है। पहला पॉइंट क्लियर है। दूसरा याद रख लेना, इसका परिक्रमण काल 24 घंटे का होगा। 24 घंटे पृथ्वी का है तो इसका भी होना चाहिए। भाई पृथ्वी जो है अपनी धुरी पर 24 घंटे में घूम जाती है, तो वो 24 घंटे में घूम जाती है, अगर ये 24 घंटे में नहीं घूमेगा तो आगे पीछे नहीं हो जाएंगे। इसी वजह से जितना वो घूम रहा है वैसे ये भी घूमना चाहिए। तो याद रख लेना, बहुत महत्वपूर्ण है कि इसका परिक्रमण काल कितना होना चाहिए, 24 घंटे। परिक्रमण का मतलब ही होता है किसी भी पिंड के चारों ओर घूमना। मंदिर में जब आप जाते हो तो आप परिक्रमा करते हो, भगवान जी की मूर्ति बीच में होती है और उसी के चारों ओर आप क्या करते हो, चक्कर लगाते हो, ठीक है। यह पश्चिम से पूर्व परिक्रमा करता है, यह भी सही है। हमारी पृथ्वी भी पश्चिम से पूर्व परिक्रमा करती है, पश्चिम से पूर्व पृथ्वी भी परिक्रमा करती है और पश्चिम से पूर्व जो होता है उपग्रह भी परिक्रमा करता है। और याद रख लेना, इसमें कोई भी कथन असत्य नहीं है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर होगा। और एक पॉइंट और याद रख लेना जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि कई बार पूछा जाता है, भूस्थिर उपग्रह जो होते हैं वो पृथ्वी के तल से छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किए जाते हैं। कितने? छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किए जाते हैं। और जितने भी संचार क्षेत्र हैं, जो कम्युनिके कम्युनिकेशन फील्ड है, उस संचार क्षेत्र में याद रख लेना हम भूस्थिर उपग्रहों का उपयोग करते हैं, चाहे वो मोबाइल की बात हो, चाहे वो टीवी की बात हो, याद रख लेना ये सारे के सारे सारे के सारे संचार क्षेत्रों में हम हमेशा और हमेशा किसका उपयोग करते हैं, भूस्थिर उपग्रहों का, ठीक है।
अच्छा रोली पटेल जी, अभी मैं आपको समझा देता हूं, मैंने बताया ना, अभी दूसरे क्वेश्चन को मैं फिर से समझा देता हूं। क्वेश्चन नंबर चलते हैं चार। क्वेश्चन नंबर चार को देखिएगा और ध्यान से उत्तर करने का प्रयास करिएगा। क्वेश्चन नंबर चार को देखिएगा और ध्यान से उत्तर करने का प्रयास करिएगा। Which of the following is called the king of acid, है ना, अम्लों का राजा किसे कहते हैं? एक्वारेजिया को कहते हैं या नाइट्रिक अम्ल यानी कि एच एन ओ थ्री को कहते हैं, या फिर एच टू एस ओ फोर को कहते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल को कहते हैं, या फिर एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को कहेंगे। सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर क्या होगा? अम्लों का राजा, अम्लों का राजा किसे कहा जाता है? एक होता है अम्लराज। देखिए लोग कंफ्यूज कंफ्यूजन की स्थिति में आना शुरू हो गए। एक होता है अम्लराज, ध्यान से समझना, एक क्या होता है? एक होता है अम्लराज। अम्लराज का मतलब होता है एक्वारेजिया। अम्लराज क्या होता है? जब आप हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि HCl को और HNO3 यानी कि नाइट्रिक अम्ल को जब तीन अनुपाते एक के अनुपात में मिलाते हैं तो वही क्या बनता है, उसी को हम अम्लराज कहते हैं। और इसी अम्लराज को हम एक्वारेजिया के नाम से भी जानते हैं। तो चाहे अम्लराज कहे चाहे एक्वारेजिया कहे, बात एक है। ठीक है, आप सभी लोगों के उत्तर सबके सही आ रहे हैं। सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, सही उत्तर होगा, लेकिन जो और मैं अभी बता रहा हूं उसको समझने का प्रयास करना। यह बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि HCl और HNO3 यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल को जब हम तीन अनुपाते एक के अनुपात में मिलाते हैं तो मिलाने के उपरांत क्या बनता है? अम्लराज। और इसको अम्लराज इस वजह से कहते हैं क्योंकि सोने और लोहे जैसे धातुओं को भी यह गलाने में समर्थ होता है। इतनी क्षमता इसके अंदर होती है कि यह आसानी से इन चीजों को गला सकता है, इसी वजह से इसको हम अम्लराज कहते हैं। लेकिन अम्लों का राजा किसे कहते हैं? तो वो सल्फ्यूरिक अम्ल को कहते हैं। सल्फ्यूरिक अम्ल के विषय में यह भी याद रख लेना, सवाल जब पूछा जाएगा कि कार की बैटरी में कौन सा अम्ल उपयोग में लाया जाता है, तो कार की बैटरी में हम सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग में लाते हैं। कार की बैटरी में या बैटरी में किस प्रकार के अम्ल का उपयोग करते हैं, तो आप उत्तर करेंगे सल्फ्यूरिक अम्ल। और अगर आपसे सवाल ये पूछा जाए कि मनुष्य के अमाशय में, मनुष्य के अमाशय में, मनुष्य के अमाशय में कौन सा अम्ल निकलता है, तो आप उत्तर क्या करेंगे? मनुष्य के अमाशय में HCl नामक अम्ल निकलता है। इसके अलावा कुछ अम्ल आपको जरूर से जरूर याद होने चाहिए। जैसे अगर मैं आपसे कहूं, आप लोग जरा बताते चलिएगा और मैं देखता हूं कि आपकी तैयारी कितनी बेहतर है। अगर मैं कहूं कि अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, जरा बताते चलिएगा। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है, बताते चलिएगा। सोडा वाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सोडा वाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ठीक है। ये सारे सवाल बनते हैं, सारे सवाल बनते हैं, ठीक है, सारे सवाल बने हुए हैं, सारे सवाल बने हुए हैं। चलिए बताइए, पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है, घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ठीक है, हाँ, घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है, बताते रहिएगा, ठीक है। हाँ, इसके अलावा नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है, नींबू में, नींबू में कौन सा अम्ल मिलता है, नींबू में कई बार यह सवाल पूछा जाता है। घास में तो हमने आपसे पूछ ही लिया, ठीक है। इसके अलावा हाँ, ठीक है, उत्तर लिखते चलिएगा, उत्तर लिखते चलिएगा। अगर पूछा जाया है, अगर पूछा गया है अंगूर में, तो अंगूर में और इमली में कौन सा होता है, टार्टरिक, ठीक है, कौन सा होता है, टार्टरिक। सोडा वाटर में कौन सा होता है, फास्फोरिक अम्ल, कौन सा अम्ल, फास्फोरिक अम्ल। पालक और टमाटर में याद रख लेना ऑक्जेलिक अम्ल होता है, कौन सा अम्ल होता है, ऑक्जेलिक अम्ल होता है। घास में कौन सा होता है, घास में बेंजोइक अम्ल होता है, कौन सा अम्ल होता है, बेंजोइक अम्ल होता है। नींबू में कौन सा अम्ल होता है, नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है, कौन सा अम्ल होता है, सिट्रिक अम्ल होता है। एक सवाल और पूछा जाता है, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सिरके में, तो सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल पाया जाता है। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे सवाल याद रख लेना, आपकी परीक्षा में प्रश्न के रूप में पूछा गया है या पूछा जा सकता है। ये पूरी कहानी क्लियर है तो एक बार थम्स अप करके लाइक का बटन प्रेस करके हमको सूचित कर दीजिए, यस सर पूरी कहानी क्लियर है। आगे बढ़ जाएं क्वेश्चन नंबर पांच पे, क्वेश्चन नंबर पांच पे बढ़ जाएं। क्वेश्चन नंबर पांच पर बात करना प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच दिया गया है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांच दिया गया है, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर पांच क्या कर रहा है? क्वेश्चन नंबर पांच दिया गया है कि जो क्षार होता है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांच दिया गया है जो क्षार यानी कि बेस होता है, बेस में अनिवार्य रूप से क्या पाया जाता है? बेस में अनिवार्य रूप से क्या पाया जाता है? जैसे अम्ल है, अम्ल जो होता है, अम्ल की कई ढेर सारी विशेषताएं होती हैं। जैसे पहले अम्ल की बात करते हैं, अम्ल विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है। आप पढ़ते हैं ना, अम्ल क्या होता है? अम्ल एसिड जो होता है, एसिड क्या होता है? अम्ल जो होता है वो क्या होता है? सुचालक होता है। वो स्वाद में क्या होता है? स्वाद में खट्टा होता है, ठीक है। और लिटमस पेपर को, बाकी इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण हो, गुण होता है कि अम्ल जो होते हैं, अम्ल में अनिवार्य रूप से क्या होता है? H प्लस आयन पाया जाता है। H प्लस आयन का पाया जाना ये अम्ल को प्रदर्शित करता है। अम्ल में कुछ हो चाहे ना हो, लेकिन H प्लस आयन जरूर रहेगा। अगर आप इसको जल में घोलेंगे तो जल में घोलने के उपरांत जो होता है ये H प्लस आयन देगा ही देगा। ठीक उसी प्रकार से अगर आप क्षार को जल में घोलेंगे तो क्या मिलेगा आपको? OH माइनस मिलेगा। तो जैसे हमने कहा NaOH, तो NaOH क्या है? ये क्षार है। जब आप इसको जल में विलय करते हैं तो ये Na प्लस और OH माइनस में टूट जाता है। Na प्लस और OH माइनस में टूट जाता है। तो आप ये कहेंगे कि क्षार जो होता है, क्षार में अनिवार्य रूप से OH माइनस पाया जाता है। और एक बात और गंभीरता से याद रख लेना कि जब एसिड बेस के साथ में क्रिया करता है, जब एसिड बेस के साथ में क्रिया करता है तो साल्ट बनता है, नमक बनता है, और क्या बनता है? जल बनता है, वाटर बनता है। जब भी एसिड के साथ में बेस क्रिया करता है, जब भी एसिड के साथ में बेस क्रिया करता है तो साल्ट, साल्ट नमक का निर्माण होता है और जल का निर्माण होता है। इसी वजह से जब आपको एसिडिटी होती है तो एसिडिटी होती है तो आप क्या खाते हो, आप क्या पीते हो? आप इनो पीते हो, है ना। और इनो है क्या? वो एक प्रकार का बेस है। कृति वर्मा जी, मैंने आपका देख लिया, मैंने कमेंट्स आपका देख लिया, ठीक है। तो जब आप बेस ग्रहण कर लेते हो तो क्या होता है? दोनों मिलकर लवण बन जाते हैं, साल्ट बन जाता है और जल बन जाता है। आपके पेट में अब जल वाला माहौल बन गया। अब बढ़िया से आप जो एसिडिटी थी वो गायब हो गई और आराम से आप इत्मीनान से अपने कार्य में लग गए। तो ये केमिस्ट्री है, इनो नहीं है कि इनो है काम करे छह सेकंड में, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है? केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग ये कार्य होता है, ठीक है। आप लोग कमेंट्स करके बताएंगे कि इनो में कौन सा क्षार होता है, इनो में कौन सा क्षार होता है आप बताएंगे, इनो में कौन सा क्षार होता है आप कमेंट्स करके बताएंगे, है ना। हाँ, अगला क्वेश्चन, अनिवार्य अमीनो अम्ल वे होते हैं। अनिवार्य अमीनो अम्ल वे होते हैं। ठीक है कृति वर्मा जी, साइड हो जाया करें, एकदम लीजिए मैं साइड हो जा रहा हूं, ठीक है। अब मैं कितना साइड हो जाया करूं भाई, आप लोग थोड़ा सा मैनेज कर लिया करो, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है। अनिवार्य अमीनो अम्ल वे होते हैं। नॉन इसेंशियल अमीनो अम्ल किसे कहते हैं? जिसका निर्माण शरीर में होता है, जिसकी आवश्यकता मानव शरीर को नहीं होती है, जिसका निर्माण शरीर में नहीं होता है, या इनमें से कोई नहीं। ध्यान से मेरी बात को सुनना और समझने का प्रयास करना, ध्यान से मेरी बात को सुनना और समझने का प्रयास करना, ध्यान दीजिएगा। प्रोटीन जो हुआ है, प्रोटीन, ठीक है, कमेंट्स को जो है मेरी बात को सुनना। प्रोटीन जो होता है, प्रोटीन, प्रोटीन की जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे हम क्या कहते हैं? अमीनो एसिड। उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम अमीनो एसिड के नाम से जानते हैं, उसे हम अमीनो अम्ल के नाम से जानते हैं। मनुष्य को कितने अमीनो अम्लों की आवश्यकता होती है? 20 प्रकार के अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है। यानी कि अगर ये 20 प्रकार के अमीनो अम्ल हमारे शरीर में रहेंगे तो हम ये मानेंगे कि हमारा शरीर में अमीनो अम्ल बेहतर ढंग से है, प्रोटीन अच्छे ढंग से हमारे शरीर में रहेगा। और प्रोटीन का कार्य क्या होता है? ये एक प्रकार से हमारे शरीर को रोगों से बचाता है, हमारी कोशिकाओं का निर्माण करता है। और अगर कोई क्षतिग्रस्त कोशिका है तो उस क्षतिग्रस्त कोशिका की ये मरम्मत भी करता है, ठीक है। अब ये अमीनो अम्ल दो प्रकार के होते हैं, ध्यान से समझना। अमीनो अम्ल कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। एक तो होता है इसेंशियल, ठीक है, एक क्या होता है? एक होता है इसेंशियल, और एक क्या होता है? एक होता है नॉन इसेंशियल। एक क्या होता है? एक होता है नॉन इसेंशियल। तो एक है इसेंशियल और दूसरा क्या है? नॉन इसेंशियल। एक है अनिवार्य और दूसरा है अनिवार्य। अब 20 चाहिए, अब 20 में से याद रख लेना 10 जो होते हैं इसेंशियल होते हैं, 10 जो होते हैं नॉन इसेंशियल होते हैं। तो इसेंशियल को इसेंशियल क्यों कहते हैं और नॉन इसेंशियल को नॉन इसेंशियल क्यों कहते हैं, यह समझना ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसेंशियल को इसेंशियल इस वजह से कहते हैं, अनिवार्य को इस वजह से कहते हैं क्योंकि इसका निर्माण, इसका निर्माण, इसका निर्माण मानव शरीर में नहीं होता, इसका निर्माण मानव शरीर में नहीं होता, इसका निर्माण मानव शरीर में नहीं होता। और जब इसका निर्माण मानव शरीर में नहीं होगा तो इसे क्या करना पड़ेगा? इसे भोजन के माध्यम से ग्रहण करना पड़ेगा। इसे भोजन के माध्यम से क्या करना पड़ेगा? ग्रहण करना पड़ेगा। इसी वजह से इसे अनिवार्य कहा गया है, इसी वजह से इसको इसेंशियल कहा गया है। इसेंशियल को इसेंशियल क्यों कहा गया है? क्योंकि इसका निर्माण मानव शरीर में नहीं हो रहा है। इसे आपको ऐसा भोजन करना पड़ेगा कि इसमें अमीनो अम्ल हो। तो आप कहते हो सोयाबीन हम खाएंगे, हम मशरूम खाएंगे, हम दाल खाएंगे, है ना? तो ये सारी चीजें खाएंगे तो हमको क्या मिलेगा? इसेंशियल अमीनो अम्ल। और नॉन इसेंशियल को नॉन इसेंशियल इस वजह से कहा जाता है, अनिवार्य को अनिवार्य इस वजह से किया जाता है क्योंकि इसका निर्माण, क्योंकि इसका निर्माण मानव शरीर में होता है, क्योंकि इसका निर्माण मानव शरीर में होता है, इसका निर्माण मानव शरीर में क्या होता है। तो मानव शरीर में इसका निर्माण होता है ऐसा कतई भी जरूरी नहीं है, याद रख लेना। इसका यह मतलब नहीं है इसकी आवश्यकता मानव शरीर को नहीं है, मानव शरीर को है, लेकिन इसका निर्माण मानव शरीर में हो जाता है, इस वजह से नॉन इसेंशियल है। नॉन इसेंशियल को नॉन इसेंशियल इसी वजह से कहते हैं। इसके विषय में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपकी कोशिकाओं का कार्य है ये, ये निर्मित करेंगी, इस वजह से ये अनिवार्य है। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपकी कोशिकाएं खुद ही ये निर्मित करेंगी। तो यहां पर उत्तर, यहां पे ऑप्शन में गौर करिएगा, इसका निर्माण शरीर में होता है। ऑप्शन नंबर एक ही मिल गया, ऑप्शन नंबर एक हमारा अप्रोप्रिएट उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा अप्रोप्रिएट उत्तर हो जाएगा। कमेंट्स करके बताते रहिएगा, समझ में आया, पूरी बात समझ में आई। प्रोटीन, प्रोटीन जिसका नामकरण किसने किया था? प्रोटीन का नामकरण करने वाले वैज्ञानिक का नाम है बर्जेलियस तथा मुल्डर। याद रख लेना, बर्जेलियस तथा मुल्डर नामक वैज्ञानिक ने, बर्जेलियस तथा मुल्डर नामक वैज्ञानिक ने प्रोटीन का नामकरण किया था। और प्रोटीन एक प्रकार का क्या है? रक्षात्मक पोषक, रक्षात्मक पोषक पदार्थ होता है। रक्षात्मक पोषक पदार्थ क्यों कहते हैं? क्योंकि इसी के द्वारा हमारे शरीर में एंटीजन तथा एंटीबॉडी का निर्माण होता है और एंटीजन एंटीबॉडी के द्वारा ही हमारे शरीर में, एंटीजन और एंटीबॉडी के द्वारा ही हमारे शरीर को रोगों से सुरक्षा मिलती है। इसी वजह से इसे हम रक्षात्मक पोषक पदार्थ के नाम से भी संबोधित करते हैं। इतनी बातें कहानी आपको समझ में आ गई होगी। और एक बात और, अगर पूछा जाए, अगर पूछा जाए प्रोटीन सर्वाधिक मात्रा में किसमें मिलता है, तो याद रखना ऑप्शन में पहले ढूंढना क्लोरेला। क्लोरेला एक प्रकार का शैवाल है। अगर क्लोरेला नहीं मिलेगा फिर ऑप्शन में ढूंढिएगा मशरूम, और अगर मशरूम नहीं मिलेगा तब आप ऑप्शन में क्या टिक करिएगा? सोयाबीन। क्या टिक करिएगा? सोयाबीन। तो ये याद रख लेना, क्लोरेला में लगभग तिहत्तर परसेंट प्रोटीन, मशरूम में लगभग जो होता है तिरालीस परसेंट प्रोटीन जो होता, सॉरी तिरपन परसेंट प्रोटीन और सोयाबीन में लगभग जो है तिरालीस परसेंट होता है। तो आप सभी लोग हमेशा सोयाबीन को ही टिक करते रहते हैं। हमेशा जब भी क्वेश्चन पूछा गया है, आप हमेशा और हमेशा क्या होता है, हमेशा आप सोयाबीन को ही टिक करते हैं। सोयाबीन को टिक इस वजह से आप करते हैं क्योंकि ऑप्शन में क्लोरेला और मशरूम नहीं रहता है। मैं आपको एकदम स्पष्टता के साथ इस बात को बता दे रहा हूं कि अगर ऑप्शन में क्लोरेला नामक शैवाल रहेगा या मशरूम रहेगा तो सबसे पहले आप उस पर जाएंगे, उसके बाद आप सोयाबीन पर जाएंगे। क्लियर है पॉइंट? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल, अगला सवाल देखिएगा, किस प्रकार के आनुवांशिक रोग में आरबीसी के निर्माण में बाधा पहुंचती है? आनुवांशिक रोग में आरबीसी के निर्माण में क्या पहुंचती है? बाधा पहुंचती है। ठीक है, आनुवांशिक रोग किसे कहते हैं? ऐसा रोग जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होता है? ट्रांसफर होता है। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होने वाले जो रोग को हम क्या कहते हैं? आनुवांशिक रोग कहते हैं। अब आनुवांशिक रोग में thalassaemia, haemophilia, sickle cell anaemia, रंजकहीनता और भी कुछ रोग हैं, याद रख लेना, और भी कुछ रोग हैं जैसे जैसे वर्णांधता, जैसे वर्णांधता, जैसे वर्णांधता, याद रख लेना, वर्णांधता यानी कि जिसको आप डाल्टोनिज्म कहते हैं, ठीक है, वर्णांधता, ठीक है। इसके बाद Turner's syndrome, Turner's syndrome, Turner's syndrome याद रख लेना। इसके बाद Klinefelter syndrome, Klinefelter's syndrome, Klinefelter's syndrome, Klinefelter's syndrome. इसके अलावा डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम। तो सबसे महत्वपूर्ण तो इसमें यही है कि आप ये छांट ले जाएं कि कौन आनुवांशिक है कौन आनुवांशिक नहीं है, क्योंकि कई बार सवाल ये डायरेक्ट पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा आनुवांशिक रोग है या निम्नलिखित में से कौन सा आनुवांशिक रोग नहीं है। तो सबसे पहली तो चीज यही क्लियर आप लोग कर लीजिए कि ये सारे के सारे क्या है, आनुवांशिक रोग हैं। रंजकहीनता में क्या होता है? रंजकहीनता में मिलेनिन नामक वर्णक का मिलेनिन, मिलेनिन का निर्माण नहीं होता है। शरीर में क्या होता है? मिलेनिन का निर्माण नहीं होगा, मिलेनिन का निर्माण नहीं होगा। और जब मिलेनिन का निर्माण नहीं होगा तो त्वचा का रंग सफेद हो जाएगा, त्वचा का रंग सफेद हो जाएगा, पूरी बॉडी, पूरा बॉडी स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? सफेद श्वेत रंग का दिखाई देगा।
इसमें क्या होगा, सिकल सेल एनीमिया में क्या होगा, इसमें इसे हसियाकार रुधिराणु भी कहते हैं। इसमें आरबीसी का आकार, इसमें आरबीसी का आकार हसियाकार हो जाता है, ठीक है। आरबीसी का आकार हसियाकार हो जाता है, हसियाकार हो जाता है, जिससे क्या होता है, ऑक्सीजन के परिवहन की क्षमता घट जाती है। ऑक्सीजन के परिवहन की क्षमता क्या होती है, घट जाती है। अब यहां पर बात कर लेते हैं अगला रोग जो है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया क्या है, तो हीमोफीलिया में क्या होता है, रुधिर का स्कंदन नहीं होता है, रुधिर का स्कंदन। और जैसे कि रुखसाना जी बता रही हैं बहुत बढ़िया, रुधिर का स्कंदन नहीं, इसमें बता रहे हैं कि ये शाही रोग है, है ना, शाही रोग इसी को कहते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हीमोफीलिया जो है इसे ही हम शाही रोग कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये माना जाता है कि सबसे पहले ब्रिटेन की राजकुमारी को हुआ था। और थैलेसीमिया याद रख लेना, ये ऐसा रोग है जिसमें आरबीसी के निर्माण में बाधा पहुंचती है। आरबीसी के निर्माण में क्या होती है, बाधा पहुंचती है। तो आरबीसी के निर्माण में बाधा पहुंचने वाली रोग कौन सा होता है, थैलेसीमिया। कौन सा रोग होता है, थैलेसीमिया होता है। लगे हाथ ये भी जान लीजिए कि वर्णांधता में क्या होता है, वर्णांधता में व्यक्ति लाल और हरे रंग में विभेद नहीं कर पाता, लाल और हरे रंग में विभेद नहीं कर पाता। इसके पीछे का कारण यह है कि इसमें आंखों में पाई जाने वाली जो शंकु कोशिका होती है वो शंकु कोशिका क्या होती है, प्रभावित होती है। टर्नर्स सिंड्रोम ये फीमेल में होता है, फीमेल में होता है, गुणसूत्रों की संख्या इसमें 46 की जगह पे 45 होती है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम ये मेल में होता है, इसमें 46 की जगह पे गुणसूत्रों की संख्या 47 होती है। और ड्राइस डाउन सिंड्रोम ये 21वें गुणसूत्र में एक गुणसूत्र और आ जाता है, जिसकी वजह से गुणसूत्रों की संख्या 47 हो जाती है। और इसमें व्यक्ति का कद छोटा हो जाता है, आंखें तिरछी हो जाती हैं, मस्तिष्क का विकार हो जाता है, मानसिक बुद्धि नहीं हो पाती है। इसी को हम डाउन सिंड्रोम कहते हैं। तो ये पूरी कहानी मैंने बता दिया। विवेक मिश्रा जी क्या बताना है, रंजकहीनता कैसे दूर होगा? रंजकहीनता या कोई भी आनुवांशिक रोग दूर नहीं हो सकता है विवेक मिश्रा जी। किसी भी प्रकार के आनुवांशिक रोग का कोई भी निदान नहीं है, याद रख लेना। यह जन्म से पहले आया है और मृत्यु के बाद ही जाएगा, इसका कोई भी, कोई भी इसका इलाज नहीं होता है, ठीक है। चलिए, इतनी बातें सही है। अब ये मैंने पूरा का पूरा आनुवांशिक, पूरा का पूरा आनुवांशिक रोग ही पूरा पढ़ा डाला आपको, ठीक है। पूरा का पूरा आनुवांशिक रोग मैंने पढ़ा डाला इसी स्लाइड में। आशा करूंगा कि पूरी चीजें क्लियर हैं। एक बार थम्स अप करते चलिएगा, समझ में आ रहा है ना। अब इससे ज्यादा अतिरिक्त आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, इससे ज्यादा अतिरिक्त पढ़ने की जरूरत आपको नहीं है। अब इसके बाद थोड़ा सा कुछ पेडागॉजी के क्वेश्चन को देखते हैं।
पेडागॉजी के क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन दिया गया है, पहले इत्मीनान से क्वेश्चन को पढ़िएगा। इन क्वेश्चन की एक विशेषता ये होती है कि ये क्वेश्चन थोड़े से भारी भरकम दिखते हैं, लेकिन इनमें जान नहीं होता है, ठीक है, जान नहीं होता है। देखिए, माध्यमिक विद्यालयों के विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न अनुसंधेय है, यानी कि इनमें से कौन सा प्रश्न माध्यमिक विद्यालय में रहने वाले विद्यार्थियों से पूछा जाएगा। माध्यमिक का मतलब समझ रहे हैं ना, माध्यमिक का मतलब क्या है, एक से पांच नहीं, ये तो प्राथमिक होते हैं। ये छह से आठ वाला जो मामला है इसी को हम माध्यमिक कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम माध्यमिक कहते हैं। तो माध्यमिक वालों से कौन सा क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा? अब आप कहेंगे सर इसमें क्या है, पूछने के तो हम कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, है ना, लेकिन इसके पीछे एक लॉजिक है। लॉजिक ये है कि प्राथमिक विद्यालय में जो भी चीजें हैं, जो भी बच्चे हैं, इन बच्चों को क्या होता है, इन बच्चों को केवल बताया जाता है। जैसे मूंग में प्रोटीन उच्च होती है, क्यों होती है, कैसे होती है, ये पूरी कहानी बताई जाएगी। सोयाबीन में प्रोटीन पाया जाता है, दाल में प्रोटीन पाया जाता है, ये प्राथमिक में आप बता सकते हैं। तो ये मूंग में प्रोटीन उच्च होती है, ये माध्यमिक में नहीं। हम उम्र के साथ कमजोर क्यों हो जाते हैं, ये अपर क्लास में ही उनका लेवल जब हाई रहेगा, कक्षा दस से जब ऊपर होंगे तब ये इस प्रश्न को समझ सकते हैं। हाँ, जो हम लोग एक्सपेरिमेंट कराते हैं, भोज्य पदार्थों में दिए गए नमूनों से स्टार्च किसमें है, ध्यान से समझना, जो हम एक्सपेरिमेंट कराते हैं, एक्सपेरिमेंट के द्वारा सीखते हैं, समझते हैं, वो कक्षा छह से लेके आठ तक का विद्यार्थी आसानी के साथ में इस चीज को एडॉप्ट कर लेगा। तो अगर आपको अब प्राथमिक विद्यालय में, प्राथमिक विद्यालय में थोड़ी ना हम कर सकते हैं। प्राथमिक विद्यालय में अगर हम बच्चों को सिखाएंगे कि भैया कि कैसे स्टार्च आएगा, किस तरीके से स्टार्च का एक्सपेरिमेंट होगा, तो वो थोड़ी ना बता पाएगा। सी को लॉक कीजिए सर। हाँ, तो हमारा सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। और यहीं पर एक सवाल और याद रख लेना, स्टार्च का परीक्षण कैसे किया जाता है? आयोडीन विलयन से किया जाता है। किससे किया जाता है? आयोडीन विलयन से किया जाता है। आयोडीन विलयन से किया जाता है। आप किसी भी पत्ती को तोड़ के लेके आइए, किसी भी पत्ती को तोड़ के लेके आइए, प्लांट, प्लांट में स्टार्च पाया जाता है ना, प्लांट का संचित भोज्य पदार्थ क्या होता है? स्टार्च होता है। किसी भी पत्ती को तोड़ के लाइए, उस पर आयोडीन गिराएंगे तो वो गाढ़ा हो जाएगा, ठीक है, तो आप समझ जाएंगे कि नहीं वहां पे स्टार्च है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर होगा सी। हाँ, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे और सही उत्तर करने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर नौ दिया गया है, लकड़ी का कुंदा जो होता है जल में तैरता है, यानी कि कोई लकड़ी है, लकड़ी का हिस्सा है, वो क्या हो रहा है, जल में फ्लोट कर रहा है, तैर रहा है, ठीक है।
लकड़ी का घनत्व तो जल से कम है। अब दो चीजें हैं, अब इसमें आपको यह बताना है कि इसमें ऑब्जर्वेशन कौन है और इसमें कंक्लूजन कौन है। इसमें ऑब्जर्वेशन कौन है, इसमें कंक्लूजन कौन है। प्रेक्षण का मतलब है ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन का मतलब है जब आप किसी भी चीज को ऑब्जर्व करते हैं, जब आप किसी चीज को देखते हैं और वहां पे समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, तब तो वो क्या होता है, ऑब्जर्वेशन होता है। लकड़ी पानी में अगर तैर रहा है तो मैं इस चीज को क्या कर रहा हूं, मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा हूं, मैं पढ़ा रहा हूं, आप ये देख रहे हैं कि मैं कैसे पढ़ा रहा हूं, ये आप ऑब्जर्व कर रहे हैं। आप प्रीवियस ईयर का पेपर उठाकर पलट रहे हैं, आप ये देखने की कोशिश कर रहे हैं, आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि कैसे क्वेश्चन CTET में पूछा जाता है, ये ऑब्जर्वेशन होता है। लकड़ी का घनत्व तो जल से कम है, ये इसका क्या है, इसका कंक्लूजन है। ये इसका क्या है, इसका कंक्लूजन है, ये इसका निष्कर्ष है कि कोई चीज पानी में कब तैरती है, जब घनत्व, कम घनत्व वाला चीज, जब क्या होता है, कम घनत्व वाला चीज, अगर जल का घनत्व अधिक है और कम घनत्व वाला कोई चीज इसके ऊपर आए तो वो पानी में क्या होता है, तैरने लगता है। तो यानी कि ए एक प्रेक्षण है और बी एक क्या है, निष्कर्ष है। सही उत्तर होगा ए एक प्रेक्षण है, बी एक निष्कर्ष है, सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल अप्रोप्रिएट उत्तर हो जाएगा, बिल्कुल अप्रोप्रिएट उत्तर माना जाएगा। ठीक है, आशा करूंगा क्लियर होगा पॉइंट। लास्ट क्वेश्चन फिर से देख लीजिए, लास्ट क्वेश्चन एक और बढ़िया क्वेश्चन है, विद्यार्थियों की अपसारी सोच। अब यहां पे मैंने बार बार कह रहा हूं, क्यों नहीं दिख रहा है रोली पटेल जी, क्यों नहीं दिख रहा है? थोड़ा सा आप अपने क्वालिटी को बढ़ा लीजिए, मोबाइल की जो क्वालिटी होती है ना उसको थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। देखिए स्पष्ट तो दिख रहा है, है ना। देखिए पहली बात समझिए कि विद्यार्थियों की अपसारी सोच के मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से सवाल सबसे अधिक क्षमता के हैं। अपसारी सोच, अपसारी सोच का मतलब होता है डाइवर्जिंग थिंकिंग। दो प्रकार की थिंकिंग होती है, एक होती है कन्वर्जिंग, ध्यान से समझो, एक होती है कन्वर्जिंग। कन्वर्जिंग का मतलब होता है बंद, यानी कि एक ही जगह पे इकट्ठा है। और डाइवर्जिंग का मतलब क्या होता है, डाइवर्जिंग का मतलब होता है, डाइवर्जिंग थिंकिंग का मतलब क्या होता है, खुला हुआ। जो बंद थिंकिंग होती है वो हमेशा और हमेशा क्या रहती है, रिजिड रहती है। हमेशा और हमेशा क्या रहती है, रिजिड रहती है हमेशा, यानी कि वो बदल ही नहीं सकती है। लेकिन जो खुला रहता है, जो ओपन रहता है, वो हमेशा अलग-अलग हो सकता है। जैसे आपने पढ़ा होगा ना डाइवर्जिंग मिरर और कन्वर्जिंग मिरर।
कन्वर्जिंग मिरर और क्या? डाइवर्जिंग मिरर। तो कन्वर्जिंग का मतलब क्या था? जो प्रकाश को इकट्ठा कर दे रहा हो। और डाइवर्जिंग का मतलब क्या हो रहा है? डाइवर्जिंग का मतलब जो प्रकाश को फैला दे रहा है। तो अब इसमें आपको यह देखना है कि इसमें कौन सा स्टेटमेंट है जो रिजिड होगा, यानी कि सबका दिमाग वही जा सकता है। जैसे हमने कहा दो प्लस दो क्या होगा, तो आप कहेंगे चार, किसी का उत्तर पांच नहीं आएगा। मैंने कहा पांच और पांच क्या आएगा, तो आप कहेंगे दस, किसी का उत्तर ग्यारह नहीं आएगा। लेकिन अगर मैंने ये कह दिया कि ये बताओ ग्यारह कैसे कैसे आ सकता है, तो आप में से बहुत लोग कहेंगे सर दस प्लस एक कर दीजिए तब भी ग्यारह होगा, सर नौ प्लस दो कर दीजिए तब भी ग्यारह होगा, सर कुछ लोग कहेंगे आठ प्लस तीन। अब ये क्या हो रहा है, ये डाइवर्जिंग थिंकिंग है। बात समझना ध्यान से, डाइवर्जिंग थिंकिंग और कन्वर्जिंग। प्रश्न पे मत आइए अभी, अभी जो मैं समझा रहा हूं उसको समझिएगा। जब सभी लोगों की थिंकिंग केवल एक हो तो वहां पे कन्वर्जिंग, और जब सभी लोगों की थिंकिंग अलग-अलग हो तो वो क्या होता है, डाइवर्जिंग। इतनी बातें समझ में आ गई। अब आइए स्टेटमेंट पे देखिए, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में विभेदन कीजिए। फूड चैन और फूड वेब में अगर विभाजन करना हो तो सबका वही उत्तर आएगा। क्या खाद्य जाल होता है, खा, क्या खाद्य श्रृंखला होती है, दोनों चीजें जो होती हैं लोग एक ही बताएंगे। खाद्य श्रृंखला ये होती है, खाद्य जाल ये होता है, पहली चीज। दूसरा देखिए, अच्छा मैं भैया जूम कर देता हूं, मैं जूम कर देता हूं, काहे के लिए इतना परेशान हो रहे हैं, हताश हो रहे हैं, लीजिए जूम कर दिया हमने, ठीक है। आप लोग एक्सक्यूज बहुत देते हैं, ठीक है, बहुत एक्सक्यूज देते हैं, बहुत ज्यादा एक्सक्यूज देते हैं, है ना। और अभी अगला मैसेज जब करेगा तो चाहे वो लव को ऐसे लिख दे, चाहे वो यल ऐसे ऐसे लिख दे, चाहे वो ऐसे ऐसे करके वी लिख दे, चाहे जो न लिखे, तब भी आप समझ जाते हैं, तब भी आप समझ जाते हैं वहां पे, वो आप समझ जाएंगे, वो डिकोड कर लेते हैं तुरंत आप। और यहां पे सर समझ में नहीं आ रहा है, सर दिख नहीं रहा है, सर ऐसा, सर वैसा, अरे भाई चलो इधर देखो, पहले मैं जो समझा रहा हूं। तो खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में सबका थिंकिंग एक ही आएगा। निम्न जीवों का एक खाद्य श्रृंखला का विकास कीजिए। अब यहां पर खाद्य श्रृंखला का जब भी आप विकास करेंगे, देखो जब भी आप खाद्य श्रृंखला बनाएंगे तो हमेशा पहले घास लाएंगे पहले नंबर पे, ठीक है। घास को कौन खाएगा, टिड्डा, ये दूसरे नंबर पे लाएंगे, मेढक खाएगा तीसरे नंबर पे, और फिर बाज को लाएंगे चौथे नंबर पे। ये ऐसे ही खाद्य श्रृंखला चलेगी। चाहे कोई भी, कोई भी, कोई भी, कोई भी बनाएगा ना, जब भी खाद्य श्रृंखला बनाना होगा तो पहले नंबर पे आप घास ही रखेंगे, दूसरे नंबर पे आप हमेशा टिड्डा ही रखेंगे, तीसरे नंबर पे आप हमेशा मेढक ही रखेंगे, चौथे नंबर पे आप हमेशा बाज को ही रखेंगे। ऐसा थोड़ी ना पहले आप बाज को रख देंगे फिर घास को रख देंगे, कुछ लोग घास को रखेंगे फिर बाज को रखेंगे, नहीं, सबका दिमाग एक ही जैसा काम करेगा। ठीक है, कोई खाद्य श्रृंखला सर्वदा एक उत्पाद से ही क्यों शुरू होते हैं? यह भी, यह भी क्या है, यह भी क्या है, कन्वर्जिंग है, क्योंकि खाद्य श्रृंखला हमेशा और हमेशा उत्पादक से शुरू होते हैं। उत्पादक, उत्पादक का मतलब कौन? हरे पौधे। लेकिन अगर यहां पर देखिए, विचार विमर्श कीजिए कि यदि सभी हिरण लुप्त हो जाए तो उनके संभावित पर्यावरणीय परिणाम क्या होगा, यही सही उत्तर होगा। अगर हमने ये सवाल पूछा, अगर हमने ये सवाल पूछा कि ये बताइए कि अगर किसी भी खाद्य श्रृंखला से अगर हिरण अलग अलग हो जाएं, हिरण न रहें तो क्या प्रभाव पड़ेगा, तो अब अलग-अलग प्रकार के विचार हमारे सामने देखने को मिलेंगे। कोई कुछ और बताएगा, कोई कुछ और बताएगा। ठीक है, तो ये क्या है, डाइवर्जिंग। तो कुल मिलाकर एक लाइन में बात समझो कि जब सबके उत्तर एक आए तो कन्वर्जिंग थिंकिंग, और जब सबके उत्तर अलग-अलग आए तो वो डाइवर्जिंग थिंकिंग होगा। आशा करूंगा कि चीजें एकदम अच्छे ढंग से समझ में आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और कुछ शानदार जबरदस्त प्रश्नों के साथ में। कमेंट्स जरूर किया करिए, बताया करिए कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, कितने जो है आपके सही हुए और क्लास आपको कैसे लगी। चलिए, थैंक यू, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।